नमस्ते, मैं BTGore और BTGore यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मेरे खेत में हूँ अभी और मेरे खेत में जिंजर का प्लांटेशन चल रहा है। ये जो मौसी है, ये मौसी अभी पीछे से आ, जिंजर रख रही है। मैंने पहले वीडियो में आपको बोला था कि यहाँ से लेके वहां तक पूरा का पूरा डिस्टेंस साढ़े चार फीट का रहेगा और इसके ऊपर दो ही रो आएगी और दो रो के बीच में एक फीट का डिस्टेंस रहेगा। एक लैटरल यहाँ पे रहेगी, एक लैटरल यहाँ पे रहेगी, यहाँ पे दो लैटरल रहेगी, क्योंकि बहुत नीचे तक पानी नहीं जाना चाहिए। सिंगल लैटरल अगर आप यहाँ पे डालोगे तो इतना पानी देंगे यहाँ तक नमी आने के लिए कि वो पानी आपका दो दो फीट तक नीचे जाएगा। जितना ज्यादा पानी देंगे उतना विल्ट की समस्या बढ़ेगी। इसीलिए डबल लैटरल कम से कम डिस्चार्ज वाले 0.6 लीटर प्रति घंटा या फिर दो लीटर प्रति घंटा मैक्सिमम ऐसे लैटरल आपको यहीं पे रखना है। अभी प्लांटेशन जो आपको करना है, ये सीड ट्रीटमेंट आपने किया है, पहले सभी वीडियो देख लीजिए, बेड प्रिपरेशन कैसे करना है, लैटरल्स को कैसे रखना है, देन आपका सीड कैसे सिलेक्ट करना है, सीड ट्रीटमेंट कैसे करना है, ये सभी वीडियो इस प्लेलिस्ट के अंदर आपको BTGore यूट्यूब चैनल पे मिलेगा। अभी एग्जैक्ट सोइंग करने से पहले यहाँ पे बेसल डोज डाला हुआ है। बेसल डोज के अंदर मैंने डीएपी लिया है जिससे नाइट्रोजन और फास्फोरस मिलेगा। मैंने पॉलीसल्फेट लिया है जिससे पोटैश, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर मिलेगा। और उसके बाद कुबेर गोल्ड, ये जो ग्रेन्यूल्स आते हैं, ये कुबेर गोल्ड 25 किलो, जिसके अंदर सिलिका भी है, जिसके अंदर अमीनो एसिड्स भी है, वो भी मैंने यहाँ पे आ, डाल दिए हैं। तो ये पूरा मिक्स करके 25 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से उसको भी दे दिया है। तो ये पूरा बेसल डोज में मैंने मिक्स कर दिया। उसके बाद मैंने ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर दो ले लिए हैं। एक है आपका वर्मी कंपोस्ट। अभी वर्मी कंपोस्ट यहाँ पे डाल के इसके ऊपर मिट्टी लगेगी और उससे पहले मिट्टी में जो मिक्स किया हुआ है वो है ग्रीन हार्वेस्ट स्पेशल, ये यहीं पे डाला हुआ है। तो जितना ज्यादा ऑर्गेनिक डालोगे उतना बढ़िया आपका जिंजर मिट्टी के अंदर बढ़िया बनेगा। तो अभी प्लांटेशन के टाइम ये जो सीड है, दो सीड के बीच में आपको डिस्टेंस रखना है पांच इंच का, पांच इंच का डिस्टेंस रखना है आपको ऐसे। और ये सीड आपको दबा देना है थोड़ा मिट्टी में, थोड़ा मिट्टी में दबाना है, फिर इसके ऊपर वर्मी कंपोस्ट आएगा और फिर इसको मिट्टी से ढक दिया जाएगा। एक चीज मैं आपको बताऊं, अगर ये प्लांटेशन आपको करना है और लेबर अगर आपके पास अवेलेबल होता है, अर्ली इन द मॉर्निंग सात बजे से पहले प्लांटेशन करिए, आपको यील्ड ज्यादा मिलेगा।
जितना धूप में आप प्लांटेशन करोगे उतना यील्ड आपका कम रहेगा। और दूसरी चीज मैं आपको ये पे बता रहा हूँ, ऐसे अगर आपने डाल दिया और एक साथ में जाके मिट्टी अगर लगा रहे हो तो भी मैं बोलता हूँ यील्ड आपका कम होगा। ये लगा दिया, वर्मी कंपोस्ट डाल दिया, तुरंत मिट्टी के अंदर जाना चाहिए। इसको ज्यादा धूप में, हवा में नहीं रखना है, इतना चीज आपको याद रखना है। तो दोस्तों जिंजर आपको लेना है अच्छा क्वालिटी। ये वीडियो तो मैं भेजता रहूंगा, विल्ट मैनेजमेंट की पूरी प्रैक्टिस बताऊंगा, ज्यादा यील्ड के लिए फर्टिगेशन कैसे करना है, avena न्यूट्रीमिक्स का इस्तेमाल कैसे करना है, अमावस्या और पूर्णिमा को कैसे इस्तेमाल करना है, ये सभी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं अगले वीडियो में। BTGore यूट्यूब चैनल पे अभी तक 500 वीडियो है और एक लाख सत्तावन हजार लोगों ने सब्सक्राइब किया है। अभी तक सिर्फ आप वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट में लिखिए आपको ये वीडियो कैसा लगा है करके। Thank you so much last तक बने रहने के लिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.